Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. सबसे पहले आप सभी को जन्माष्टमी त्यौहार की हार्दिक शुभकामनाएँ। जन्माष्टमी के दिन कान्हा का जन्म हुआ था, इसीलिए ये त्यौहार सेलिब्रेट किया जाता है, बर्थडे मनाया जाता है कृष्ण जी का और इस दिन व्रत रखा जाता है, कान्हा को झूले में झुलाया जाता है और डेकोरेट किया जाता है पालने को और कृष्ण जी को नई पोशाक पहनाई जाती है। कुछ लोग लड्डू गोपाल को रखते हैं पालने में और जिनके पास लड्डू गोपाल नहीं होते हैं वो कान्हा की छोटी सी मूर्ति पालने में रखते हैं। तो इस तरह से हमने भी कान्हा को डेकोरेट किया है और छोटा सा पालना सजाया है और इस दिन व्रत रखा जाता है और रात को 12 बजे पूजा की जाती है, कृष्ण जी की आरती की जाती है और इनको झूला झुलाया जाता है और भोग लगाया जाता है माखन मिश्री का और खीर का और लड्डुओं का और फ्रूट्स का, तो जो कि इनको बहुत अच्छा लगता है। तो हमने भी कान्हा को डेकोरेट किया। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा हमारे कान्हा आपको कैसे लगे। तो इस तरह से हमने सजाया है फूलों से और बंधन बार वगैरह से इनको डेकोरेट किया है और फिर रात को 12 बजे हम भोग लगाते हैं। तो आपको बताएंगे कि आप Lotus Plant में किस तरह से फर्टिलाइज़र ऐड करें। कुछ लोग फर्टिलाइज़र नहीं देते हैं Lotus Plant में और कुछ लोगों को पता ही नहीं होता कि Lotus Plant में फर्टिलाइज़र दिया भी जाता है या नहीं, या फिर किस तरह से दिया जाता है। तो ये Lotus Plant की लीफ है जो कि हमारे एक हाथ से काफ़ी बड़ी हो चुकी है और काफ़ी अच्छा प्लांट ग्रोथ कर रहा है। सभी पत्तियां बहुत अच्छे से चल रही हैं, प्लांट अच्छी ग्रोथ में है। और वैसे ये तालाब का पौधा है, तालाब में इसको कोई फर्टिलाइज़र ऐड नहीं करना पड़ता, अपने हिसाब से सारा पोषण लेता रहता है। लेकिन जब आप इसको किसी बकेट में, बाल्टी में या फिर टब में ग्रो करते हैं तो इसमें आपको थोड़ा सा फर्टिलाइज़र ज़रूर ऐड करना होता है। तो देखिए ये हमारा जो लोटस का प्लांट है, इसमें हमने ज़्यादा वाटर लेवल नहीं रखा है। इसका जो लेवल है वो हमने लगभग एक से डेढ़ इंच रखा हुआ है इसमें पानी को। तो आप ज़्यादा पानी ना भी रखें तो भी प्लांट अच्छे से ग्रोथ कर पाता है। तो देखिए एक से डेढ़ इंच हमने इसमें पानी रखा हुआ है और फर्टिलाइज़र आपको इसमें ज़रूर ऐड करना चाहिए। तो ये पानी आपको अब थोड़ा गंदा दिखाई दे रहा होगा क्योंकि हमने इसमें से एक्स्ट्रा जो लीव्स थी वो पुरानी हटा दी हैं, जो इसमें सड़ चुकी थी, गल चुकी थी, तो इसलिए ये आपको थोड़ा गंदा दिखाई दे रहा होगा। लेकिन ये है नहीं गंदा, बिल्कुल साफ़ पानी है। वो मिट्टी ऊपर आ गई है तो इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। तो ये छनी हुई गोबर की खाद है, काउडंग, तो छनी हुई है ये, इस तरह से आपको ये ऐसी दिख रही है। तो गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट आप या फिर कंपोस्ट या फिर leaf compost, kitchen waste manure, कुछ भी जो भी खाद आप डालें इसमें ऑर्गेनिक होना चाहिए। तो उस हिसाब से हम इसमें ये चार मुट्ठी खाद इसमें डाल रहे हैं।
तो हाथ में भरकर खाद को आप इस तरह से चार बार डालिए, क्योंकि ये हमारी लगभग 20 लीटर की बाल्टी है और इसमें ये काफ़ी पुराना पौधा हो चुका है, दो साल पुराना है, इसलिए हम इसमें चार मुट्ठी खाद डाल रहे हैं। जो नया पौधा होता है उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे, वीडियो पूरी देखिएगा। तो इसको मिक्स कर देते हैं, चाहे तो आप हाथ से कर सकते हैं या फिर आप किसी भी स्टिक से कर सकते हैं। हम अपनी गार्डनिंग का सारा काम हाथ से ही करते हैं, ना ही कोई ग्लव्स यूज़ करते हैं। तो इससे क्या होता है, प्लांट हेल्दी रहते हैं। आपका जो टच होता है हाथ का प्लांट्स में देते रहिए, प्लांट्स को काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये बिल्कुल भी गंदा पानी नहीं है, साफ़ है बिल्कुल। और इस तरह से सारे फर्टिलाइज़र को मिक्स कर देते हैं पानी में और ये नीचे बैठ जाएगा और ये पानी बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। थोड़ी ही देर में ये साफ़ हो जाता है पानी। अभी आपको थोड़ा गंदा दिख रहा होगा ये। तो इस तरह से इसमें फर्टिलाइज़र दिया जाता है। कोई भी इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र आप लोटस में ना दें, वो ग्रोथ तो स्टार्ट हो जाती है जल्दी, लेकिन अच्छा नहीं होता है प्लांट के लिए। तो ये वो पौधा है जो अभी हमने आपको चार पाँच दिन पहले एक वीडियो दिखाई थी, हमारे चैनल पर ज़रूर देखिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा उसका लिंक कि किस तरह से आप सीड जो जर्मिनेट हो जाते हैं उनको लगाएं। तो ये देखिए, ये भी हमने छान लिया है। तो इसको हम किस तरह से नए पौधे में देंगे, तो एक मुट्ठी डाली और फिर हम इसमें एक मुट्ठी और खाद डाल देंगे। इस तरह से जो नए पौधे होते हैं उसमें आप कम खाद ऐड कीजिए, केवल दो ही मुट्ठी खाद हम इसमें डालेंगे और इसको मिक्स कर देंगे, क्योंकि अभी ये पौधा ताज़ी है, नया है, इसकी रूट्स ज़्यादा डेवलप नहीं हो पाई हैं। तो जब अच्छे से डेवलप हो जाती हैं तब हम इसमें अच्छे से फर्टिलाइज़र ऐड कर सकते हैं। तो जब कम से कम चार से पाँच पत्तियाँ आपके प्लांट में आ जाएं सीड ग्रो करने के बाद, जब आप इसको इसमें लगाते हैं, रिपॉट करते हैं, उसके बाद कम से कम आप 10 से 15 दिन बाद इसमें फर्टिलाइज़र ऐड कीजिए। तो हमने काफ़ी जल्दी कर दिया है क्योंकि वीडियो में दिखाना ज़रूरी हो गया था। तो आप 10 दिन के बाद जब आप इसको रिपोर्ट करें, उसके 10 दिन के बाद आप फर्टिलाइज़र ऐड करें पॉट में इस तरह से। और देखिए मिक्स कर दिया है, ये नीचे बैठ जाएगा धीरे धीरे और पानी बिल्कुल साफ़ हो जाएगा थोड़ी ही देर में। तो इस तरह से आप अपने प्लांट में फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो देखिए थोड़ी ही देर बाद कुछ इस तरह से इसमें सारा जो खाद है वो नीचे की तरफ चला गया है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और जो साइड में बेल बटन आता है उसे भी प्रेस कीजिए, क्योंकि लोटस की जानकारियाँ आपको मिलती रहेंगी इसी तरह से। और आप सारी वीडियो देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लोटस की, और आगे भी हम आपको बहुत अच्छी अच्छी वीडियो दिखाएंगे, उसके बारे में जान, जानकारी देंगे। और आप कोई भी इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र ऐड ना करें। Thank you.